हेलो फ्रेंट्स मेरी चैनल यान श्टूडियो में एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम सभी जान लेते हैं डाइबिटीज, बबासीर और गठिया के रामबाग्र इलाज के बारे में फ्रेंट्स यह एक चीज जिसके बारे में आपको बताने वाली हूँ यह बहुत ही एफेक्टिव है आपकी इन तीनों समस्याओं में और यदि आपको यह समस्या है तो आप इसका सेवन जरूर करिए इससे आपको बहुत ही जल्दी और बहुत ही अच्छा फाइदा होगा मैं चीज चीज के बारे में आपको बताने वाली हूँ वह है महुआ का पेख महुआ का पेख अनिक औसधी अगों से भरपूर होता है इस पेख में पोटेशियम, कैलसियम, फासपूरस और बसा जैसे पोसक तक तो भरपूर मातरा में होते हैं जो कि आपके सरीर के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द होता है इसलिए जो महुआ होता है इसका इस्तिमाल चिकित्सा, साबून और स्किन की देखभाल के लिए करते हैं इसके साथ ही यह जो महुआ होता है यह डायविटीज, बावसीर और गठिया जैसी गंभीर बीमारियों के इलाज में भी संभव है तो सबसे पहले जानते हैं डायविटीज के ईलाज के लिए जो लोग भी इस समस्या से पेड़ित होते हैं उनके लिए महुआ एक बहुती बहतरीन कारगर औसदी की समान है महुआ की चाल से बना काढ़ा पीने से सुगर का लेबल कंट्रोल रहता है इसके साथे डायविटीज की बिमारी भी बहुती आसानी से कंट्रोल रहती है और धीरे धीरे यह समस्या कुछी दिनों में बहुती जादा कम हो जाती है इसके बाद मैं आपको बताती हूँ बबासीर की समस्या के लिए तो बबासीर की समस्या के लिए जो महुआ का पेग होता है इसके फूल बहुती ज़्यादा लाव दायक होते हैं आप महुआ के फूलों को घी में भून कर रोगी को नियमेत रूप से खिलाएं तो इससे जो बवसीर की बिमारी होती है उससे छुटकारा मिल जाता है अब बात करते हैं गठिया के लिए तो गठिया के लिए या फिर अलसर की समस्या जैसी जो प्रॉब्लम होती है उसमें भी महुआ की छाल का जो काढ़ा होता है महुआ की छाल का काढ़ा बनाए और आप नेमित रूप से आप उसे कुछ दिनों तक पीछिए तो इससे आपके सरीर में आपको खुदी फर्क समझ में आएगा तो दोस्तो इन तीन समस्याओं में महुआ जो है बहुत ही जादा एफेक्टिव होता है और इन से छुटकारा पाने में आपकी मदद करता है उमीद करती हूँ कि यह चोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी इसी तरह की और जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए यहाँ पर आपको हेल्थ से रिलेटेड धेर सारी इन्फोर्मेशन मिलेगी इसके साथ ही आप वैल की आइकन को भी दवाईए ताकि जब भी मेरे चैनल पर नया वीडियो आए तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके भी बताएए कि आप और हेल्थ से रिलेटेड किस तरह की इन्फोर्मेशन चाहते हैं